तो बच्चों लीजिए, आज कक्षा दसवीं के गणित में हम bahupad को भाग करना सीखेंगे। यहाँ पर आपका prashanavali एक का पहला प्रश्न है, ये आपका सी जी बी एस ई का, यानी x square minus x plus one को एक्स प्लस वन से भाग देना है। तो पहले ये आप देखिए, ये क्या है, ये आपका भाज्य है, ये है आपका भाजक, यानी इससे हमको भाग देना है इसको। और यहाँ मैं लिख देता हूँ x square minus x plus one को हमें भाग देना है ये एक्स प्लस वन से। अब बच्चों इसमें हम क्या देखते हैं, यहाँ पर हम देखते हैं कि ये हमको इधर का अंक, यहाँ पर जो भी रहेगा शब्द, उनको हम देखेंगे और इसको देखेंगे। यहाँ पर हमको लाना है एक्स का वर्ग, एक्स स्क्वायर लाना है। तो इसमें हम क्या गुणा करें कि ये एक्स का वर्ग बन जाए। तो आप जानते हो, यहाँ पर मैं उदाहरण आपका दे देता हूँ। जब हम किसी भी, यह है आपका एक्स गुणित एक्स गुणा करते हैं तो ये घात बनता है एक्स का वर्ग, और तीन एक्स का गुणा कर दिए, एक्स गुणित एक्स गुणित एक्स बराबर एक्स घात तीन, एक्स का घात तीन। और इसी तरह से एक और एक्स से गुणा कर दिए, यानी चार एक्स को गुणा किए तो हमारा एक्स का पावर फोर होता है, यानी एक्स घात चार बनता है। यदि इन्हीं को जोड़ते हैं, यानी एक्स प्लस वन एक्स बराबर टू एक्स, एक एक्स और जोड़ दें इसमें x plus x plus x, तो ये थ्री एक्स, ये सामने लिखाता है। ये अंक जो है यहाँ पर जब जोड़ते हैं तो सामने लिखाता है, जबकि गुणा करते हैं तो घात बनता है। इतना आप ध्यान दीजिए। और अंक का गुणा तो जो करोगे तो वहाँ पर सामने आपका गुणा हो जाएगा। तो यहाँ हम देखते हैं इसमें एक्स का वर्ग है, एक्स का स्क्वायर लाना है। चलिए हम यहाँ पर भाजक को हम पूरा यहाँ लिख लेते हैं, एक्स प्लस वन हमको लाना है एक्स का वर्ग, ये ध्यान दीजिए, रफ में आप कर लेना इसको। एक्स स्क्वायर लाना है तो क्या से गुणा करेंगे भाई, आप देख रहे हो यहाँ पर उदाहरण में देख रहे हो एक्स से गुणा किए तो एक्स का वर्ग हो गया। तो इसको हमको देखना है कि एक्स का वर्ग चाहे जो भी हो, एक्स का वर्ग लाना है तो एक्स से गुणा करेंगे इस पूरे पद में। अब इसको गुणा अंदर कैसे करोगे भाई, इसको दोनों के साथ लिख दीजिए। चलिए मैं लिख देता हूँ एक्स गुणित एक्स और ये धन का धन का धन, और वन के साथ एक्स लिखोगे तो क्या हो जाएगा, एक्स एक एक कम एक्स। ये बाद में हम देखेंगे। अब ये गुणा के रूप में है, देखो ये है, इस तरह से हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, इतना आ गया। यानी हम एक्स बार यहाँ लेते हैं, एक्स प्लस वन एक्सम, तो हमारा उत्तर आया है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स। अब बच्चों इसको दूसरे लाइन को इसमें घटाना रहता है ऊपर वाले में। चलिए अब इसको कोष्टक में हम लिख देंगे, बहुपद में जब भी करोगे तो ये यहाँ पर माइनस है, हमको घटाना है, तो ये अब यहाँ पर ये माइनस होगा, कोष्टक खोलोगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस होगा और ये भी माइनस होगा, इस, इतना आप ध्यान देंगे तो ये तो आपका कैंसिल हो जाएगा और ये बचा माइनस एक्स और ये माइनस एक्स पहले से है तो ये माइनस का टू एक्स हो गया। एक घर यहाँ पर उतारोगे नीचे प्लस करके। अब हम आगे देखते हैं कि ये टू एक्स प्लस वन हो गया। अब हमको ये माइनस में आया हुआ है, अब हम यहाँ पर भाग देंगे तो थोड़ा सोचना पड़ेगा हमको कि ये माइनस टू एक्स यहाँ पर कैसे लाओगे, ये हमारा भाजक तो वही है भाई। हम यहाँ पर फिर देखते हैं उदाहरण में, ये एक्स प्लस वन आपका भाजक है, इसमें आपका लाना है माइनस टू एक्स, और हम यहाँ पर देखते हैं माइनस टू एक्स लाना है। तो बच्चों अब इसमें टू लाना है तो किससे गुणा करोगे भाई, एक्स से गुणा करोगे तो एक्स का वर्ग हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एक्स से गुणा करोगे तो एक्स का वर्ग हो जाएगा। तो हम केवल टू से गुणा करेंगे, ये यहाँ पर लिख दीजिए और यहाँ पर लिख दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा दो, इसके सामने में कुछ अंक नहीं है तो क्या है वन है, तो दो एकम दो एक्स और प्लस दो एकम दो, ये हो गया दो एक्स प्लस दो। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, अब यहाँ पर देखेंगे ये आया हमारा दो एक्स प्लस दो। इसमें आप ये देखोगे कि इसमें चूंकि दूसरे लाइन को हम घटाते हैं, ये फिर कोष्टक कर देना आप। अब देखो इसमें थोड़ा सा आपको सोचना है कि ये माइनस यदि करेंगे तो ये भी माइनस होगा जो नहीं घटेगा इससे। तो हम जो यहाँ पर माइनस है ये प्लस दो से जो गुणा किए वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस दो से गुणा करोगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस दो एक्स हो जाएगा और प्लस दो एकम माइनस दो हो जाएगा। इसको आपको ध्यान देना है, इतना बस आपको आ जाए तो आप क्या है इसको बना लोगे। तो ये माइनस दो एक्स और ये हो गया माइनस दो, अब बच्चों इसमें हम इसको चिन्ह को ये जब हम कोष्टक में लिख दिए हैं तो अब इसको चेंज करेंगे इसमें इसको, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा और ये भी प्लस हो जाएगा। जब इसको यहाँ पर घटाओगे आप तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसका फिर माइनस करोगे भाई आप, यहाँ पर क्या करोगे, फिर इसका माइनस करोगे तो माइनस माइनस प्लस और ये माइनस का फिर प्लस हो जाएगा। तो ये प्लस माइनस अब कैंसिल हो गया और ये प्लस टू और प्लस वन ये आपका क्या हो गया, प्लस थ्री। तो हमने यहाँ पर जो क्या किए थे, माइनस टू से गुणा किए हैं, ये आपका ये हो गया आपका भागफल हो गया। ये आपका बच्चों जो भाग नहीं जाएगा ये शेष फल है। तो इस तरह से आपको भाग देना है। ये है आपका शेषफल, ये शेषफल है और ये है आपका भागफल है। तो इसमें आप लिख सकते हो अतः भागफल भागफल equal to x minus two और शेषफल इक्वल टू थ्री प्लस का थ्री। ये आपका इस तरह से आपको भाग देना है। अगले प्रश्न में फिर देखेंगे। धन्यवाद।